हेलो दोस्तों, आप सभी को मेरा नमस्कार। दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से अपने यूट्यूब चैनल राज एजुकेशन में सभी का स्वागत है दोस्तों। सबका बहुत बहुत वेलकम है दोस्तों। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं, आपके सामने जैसे टॉपिक दिखाई दे रहा होगा कि जो high court SSB SSC DSSB driver के जो एग्ज़ाम्स है उससे संबंधित, वो आज सबके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है दोस्तों। वो क्या है, आप देख सकते हैं स्क्रीन पे इस थंबनेल को देखकर भी आप इसका अनुमान लगा सकते हैं दोस्तों कि आज ये खुशखबरी क्या है। दोस्तों, मुझे पता है कि जो हाई कोर्ट ड्राइवर से संबंधित जो रोड साइड मरम्मत का जो टॉपिक है उसका जो संपूर्ण कोर्स है वो कहीं पर भी नहीं मिल रहा है और बहुत बड़ी समस्या है वो अभ्यर्थियों के सामने आ गई है कि इसकी अगर पूर्णतया इसकी अध्ययन करें तो कहाँ से करें। तो इसकी जो संपूर्ण व्याख्या सहित है उसका सिलेबस मैं करवाने वाला हूँ दोस्तों, और ये वीडियो अब स्टार्ट होता है दोस्तों। इसके लिए सबसे पहली बात है जो ज़रूरी होगी, जो ये रोड साइड मरम्मत का जो टॉपिक है वो कोई छोटा मोटा टॉपिक नहीं है। आप सबको पता है कि रोड साइड मरम्मत में संपूर्ण जो गाड़ी है उसके सभी पार्ट आ जाते हैं। तो जो संपूर्ण गाड़ी के प्रत्येक पार्ट के बारे में जानकारी लेने के लिए हमारे पास काफ़ी समय होना चाहिए। जैसे इंजीनियरिंग कोर्स करते हैं तो उनको तीन से चार साल लग जाते हैं, फिर भी वो अधूरे रहते हैं। और जैसे आईटीआई करते हैं तो वो भी एक साल का कोर्स है। तो इस प्रकार जो ये टॉपिक है बहुत लंबा होता है वैसे तो इसके बारे में संपूर्ण जानकारी प्राप्त करने के लिए काफ़ी समय की और काफ़ी मेहनत, कड़ी मेहनत की आवश्यकता होती है। तो दोस्तों, फिर भी जो हमारा जो हाई कोर्ट ड्राइवर एग्ज़ाम है उसको ध्यान में रखते हुए इस संपूर्ण सिलेबस को आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से किस प्रकार आसान बनाया जाए, किस प्रकार सरल बनाया जाए, किस प्रकार इसको संक्षिप्त किया जाए, किस प्रकार इसको कम से कम समय में संपूर्ण है उस सिलेबस उसको मतलब पढ़ लिया जाए या उसको समझ लिया जाए, ताकि जो आपका एग्ज़ाम है हाई कोर्ट ड्राइवर का उसको आप आसानी से बैठकर उसको फाइट कर सकें दोस्तों। दोस्तों, इस टॉपिक पर चर्चा करने से पहले मैं आपको बता दूं कि ये एक टॉपिक ऐसा है जिस जिसको हम हमें विस्तार से थोड़ा सा पढ़ना तो पड़ेगा, फिर भी ये संक्षिप्त रहेगा, ज़्यादा लंबा नहीं रहेगा। तीन से चार घंटे में मैं लास्ट ये अधिकतम सीमा है, मैं इसको पूरा करवा दूंगा दोस्तों। तब तक आपको चाहिए ये होगा कि आप इस वीडियो को बिना बिल्कुल भी स्किप किए पॉइंट ऑफ पॉइंट प्रत्येक पॉइंट है उसको आप देखते रहिए और प्रत्येक पॉइंट को आप समझते रहिए दोस्तों। मैंने जो ये कंटेंट है वो तैयार एक इंजीनियर से करवाया है। हमारे पास मेरा एक दोस्त है जो इंजीनियर है, जिसने मतलब मैकेनिकल से इंजीनियरिंग कर रखी है, उसकी सहायता से। वैसे दोस्तों मैं भी डीजल से आईटीआई कर रखा हूँ और वैसे इलेक्ट्रीशियन से आईटीआई भी है मेरी, और मैंने कम से कम तीन से चार साल तक आईटीआई में इसका अध्ययन भी करवाया है। तो वैसे अनुभव की कोई कमी नहीं है, समझने में कोई कमी नहीं है और समझाने में भी कोई किसी भी प्रकार की कोई कमी नहीं रहेगी दोस्तों।
फिर भी दोस्तों ये बहुत बड़ा टॉपिक है और इसको कम समय में पूरा करवाने में थोड़ी सी हमें कई पॉइंट्स है उसको छोड़ने पड़ेंगे, या मैं कहूँ कि जो ये टॉपिक इसका छोटा रूप है मैं आपके सामने पेश करने वाला हूँ, क्योंकि इसमें विस्तार से पढ़ने का कोई मतलब नहीं है। जो आपका स्टैंडर्ड है पेपर का, एग्जाम्स का, जो हाई कोर्ट ड्राइवर है या कोई अन्य जो ड्राइवर वैकेंसी है, उसमें किस हिसाब से पूछेंगे उसके हिसाब से ही मैं इस जो हमारा टॉपिक है इसको पेश करने जा रहा हूँ। वैसे अगर हम विस्तार से जानकारी लेंगे तो इसमें सालों लग जाएंगे दोस्तों, इसलिए संक्षिप्त रूप में पढ़ने के लिए संभव है कि एक दो पॉइंट है वो छूट जाए या एक दो गलतियाँ हमसे वो संभव है। तो जो जानकारी आपको सूटेबल लग रही है आप उसको ग्रहण कीजिए, और अगर आपको ऐसा लगता है कि ये क्लास है हमारे काम की नहीं है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, आप अपने हिसाब से तैयारी कर सकते हैं, इसमें कोई किसी भी प्रकार की कोई बाध्यता नहीं है दोस्तों। फिर भी ये पूरी कोशिश रहेगी कि आपके एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से और एग्ज़ाम डेट नज़दीक आ गई है, इसको ध्यान में रखते हुए पूर्णतया इसको सावधानी अच्छे से पूर्णतया देखकर ये कंटेंट तैयार किया गया है, जिसमें गलती की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी दोस्तों। तो चलो दोस्तों ये वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों। इससे पहले मैं बता दूं आपको, सबसे पहले हमें जो फोर व्हीलर वाहन है उसका स्ट्रक्चर है वो जानना होगा। इसके लिए जो सबसे इम्पोर्टेंट है दोस्तों टॉपिक है रोड साइड मरम्मत। इसकी जो आज की ये क्लास है वो सबसे पहली क्लास है दोस्तों, और ये आपके लिए बहुत ही खुशी की बात है कि मैंने काफ़ी मेहनत के बाद में इस क्लास को बनाया है, आपके लिए लेकर आया हूँ। आपकी सबकी रिक्वेस्ट है, व्हाट्सएप पे मैसेज आए हैं, फेसबुक पे आए हैं या यूट्यूब पर जो कमेंट्स हैं वो आपके आ रहे हैं, उसको देखते हुए मैंने इस टॉपिक को तैयार किया है। ये बहुत ही पेचीदा कहें तो टॉपिक है और इसको समझने में आपको कड़ी थोड़ी थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, लेकिन मैं आपको प्रत्येक चीज़ है वो बताने वाला हूँ, तो आपको समझने में थोड़ी आसानी ही। तो इसके लिए दोस्तों चार पहिया वाहन का जो डायग्राम है उसको समझना होगा कि कौन सा पार्ट है वो किस जगह पर लगा हुआ है। इसके अलावा दोस्तों जो इंजन है, इंजन के प्रत्येक पार्ट की चर्चा है वो हमें एक बार करनी होगी, नहीं तो हमें पता ही नहीं चलेगा कि इंजन में कौन-कौन से भाग होते हैं तथा वह किस प्रकार काम करता है। तो हम संक्षिप्त रूप में इसको पढ़ने वाले हैं पूर्ण व्याख्या के साथ, और ऐसा नहीं है कि हम कोई किसी टॉपिक को छोटा करके बिल्कुल शॉर्ट करके ऐसा पढ़ लें कि समझ में नहीं आए, समझेंगे पूरा दोस्तों। तो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए आज का वीडियो है शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे पहली स्लाइड आपके सामने मैं पेश करने जा रहा हूं, जिसमें आप सबको दिख रहा है कि जो एक फोर व्हीलर व्हीलर है उसका जो स्ट्रक्चर है, डायग्राम है, वो आपके सामने पेश किया है मैंने दोस्तों। जो सबसे आगे है वो इंजन है दोस्तों, आपको सबको दिख रहा है कि इंजन कहाँ है, तो आप इस इंजन को देख सकते हैं कि इंजन की पोजीशन क्या रहती है दोस्तों। इसके अलावा बात करें जो ये नंबर दो यहाँ ट्रांसफ़र केस, ट्रांसफ़र केस का मतलब हो जाए जो इंजन काम करता है, इंजन का अंतिम जो काम होता है वो होता है क्रैंक शाफ्ट को घुमाना।
और ये जो क्रैंक शाफ्ट होती है, मैं आगे बताऊंगा इसके बारे में विस्तार से, जो क्रैंक शाफ्ट होती है वही क्रैंक शाफ्ट है वो इंजन इस गाड़ी को, गाड़ी के जो पहिए होते हैं इनको एक्सल के माध्यम से घुमाने का काम करती है। जो तो सीधी सी बात यह है कि आपको यही ध्यान रखना है कि जो इंजन का जो सबसे अंतिम काम होता है वो होता है क्रैंक शाफ्ट को घुमाना। वो क्रैंक शाफ्ट को लगातार घुमाते हुए उसको यांत्रिक ऊर्जा प्रदान करना। यांत्रिक ऊर्जा दोस्तों क्या होती है कि किसी भी पार्ट का लगातार घूमना यांत्रिक ऊर्जा है। तो दोस्तों इसके अलावा ये है फ्रंट ड्राइव एक्सल, जो आपको इस एरो के निशान से दिखाई दे रही है। ये प्रोपेलर शाफ्ट कहते हैं, जो ट्रांसमिशन के द्वारा घूमती हुई पिछले जो पहिए होते हैं उनको घुमाने का काम करते हैं। ये एक प्रकार का ट्रांसमिशन जो फैक्ट है या ट्रांसमिशन सिस्टम है। दो, दोस्तों ट्रांसमिशन सिस्टम का मतलब क्या है? ट्रांसमिशन यानी होता है एक स्थिति से दूसरी स्थिति में रूपांतरित करते हुए जो यांत्रिक ऊर्जा है हमारी, यांत्रिक ऊर्जा जैसे मोटर घूमती है तो मोटर का घूमना एक प्रकार का यांत्रिक ऊर्जा है। मतलब ये मोटर एक यंत्र है और वो घूम रही है तो वो उसकी यांत्रिक ऊर्जा हो गई। तो जैसे ये इंजन काम करता है तो इंजन के लास्ट में जो क्रैंकशाफ्ट घूमेगी, ये क्रैंकशाफ्ट ही क्या करेगी, इस ट्रांसमिशन सिस्टम को यांत्रिक ऊर्जा के द्वारा घुमाती हुई लास्ट में जो एक्सल को घुमाएगी और एक्सल को घुमाते हुए इन टायरों को घुमाएगी दोस्तों। तो इस प्रकार बात करें दोस्तों डिफरेंशियल, जो ये ट्रांसमिशन सिस्टम का जो अंतिम छोर है यहाँ डिफरेंशियल है, आगे हम विस्तार से चर्चा करेंगे। इसके अलावा जो रियर ड्राइव एक्सल है, एक होती है फ्रंट ड्राइव एक्सल जो सामने की तरफ होती है, यहाँ होती है इसकी इस एक्सल पर, और जो एक पीछे होती है वो होती है रियर ड्राइव। ज़्यादातर गाड़ी में रियर ड्राइव एक्सल है वही ज़्यादा काम करती है दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों बात करें, आपने पिछले वीडियो में देखा था कि एक्सल की बात हो रही थी, तो एक्सल कौन सी है? तो एक्सल जो दोनों पहियों के बीच में देखो ये दिख रही है, दोनों आगे और पीछे, तो ये होती है एक्सल। एक्सल का भार एक फिक्स मान होता है गाड़ी का कि ये गाड़ी कितना भार है वो वहन कर सकती है। तो चलो दोस्तों आगे बात कर। तो इसके अलावा एक और स्लाइड है आपके सामने जिसमें ये इंजन दिख रहा है, रेडिएटर है, कॉइल स्प्रिंग है, यूनिवर्सल जॉइंट है, क्लच गियर बॉक्स हो गया, डिफरेंशियल हो गया, रियर एक्सल हो गया, यूनिवर्सल जॉइंट, लीफ स्प्रिंग। तो ये एक और स्ट्रक्चर है फोर व्हीलर का। इसके अलावा एक और स्ट्रक्चर और दिखा, इस स्ट्रक्चर में भी आप देख सकते हैं यहाँ डिफरेंशियल है सामने, यहाँ फ्रंट एक्सल है, इसको फ्रंट एक्सल बोलते हैं, दो, दोनों पहियों के बीच में होती है। यहाँ ये इंजन लगा हुआ है, ये क्लच लगी हुई है, और ये गिरी गियर बॉक्स है, स्लिप जॉइंट है, ट्रांसफर बॉक्स है। ट्रांसफर बॉक्स का मतलब होता है जो इंजन काम करेगा। तो ये देखो सबसे लास्ट में जो ये क्रैंक शाफ्ट लगी हुई है, इंजन का काम होगा इस क्रैंक शाफ्ट को घुमाना, वो चाहे किसी भी टाइप से घुमाए। प्रत्येक इंजन की कार्य प्रणाली है वो अलग हो सकती है। तो जो ये इंजन है इसका काम है क्रैंक शाफ्ट को घुमाना, और ये क्रैंक शाफ्ट है ये ट्रांसफर बॉक्स के माध्यम से आगे और पीछे के पुर्जों को व्हीकल है उसकी जो रियर एक्सल है और फ्रंट एक्सल है उसको घुमाने का काम करेगी दोस्तों। तो इस प्रकार ये डिफरेंशियल बॉक्स है अंतिम छोर पर। इस प्रकार हमने इसके स्ट्रक्चर को पूरा देख लिया है दोस्तों। इसके अलावा एक और स्लाइड में आपको दिखाना चाहूँगा।
जिसमें ये देख सकते हैं आपकी इंजन यहाँ लगा हुआ है और ये एंगल ट्रांसमिशन है जो आपको दिख रहा है। देखो ये कैसे काम करती है, आप सबको पता है जो ट्रांसमिशन बॉक्स होता है इस प्रकार का होता है कि एक पुर्जा है दूसरे पुर्जे की इस प्रकार एंगल पर लगा होता है कि वह एक पुर्जे के घूमने पर दूसरे पुर्जे को अपने आप घुमाता है उसी ऊर्जा से। और इस प्रकार ये जो ये प्रोपेलर शाफ्ट है, आपको पूछ सकता है कि प्रोपेलर शाफ्ट कहाँ लगी रहती है, तो आपको बताना है कि जो पीछे की जो रियर एक्सल ड्राइव होती है और जो आगे जो इंजन है ट्रांसमिशन सिस्टम, इन दोनों को जोड़ने के लिए पीछे के रियर एक्सल प्लस जो ट्रांसमिशन सिस्टम, इन दोनों को कनेक्ट करने के लिए जो शाफ्ट होती है वही प्रोपेलर शाफ्ट होती है। रियर एक्सल ड्राइव ये पीछे हो गई। इस प्रकार ये देखो, ये भी स्ट्रक्चर यहाँ आप देख सकते हैं कि किस प्रकार ये काम करता है, किस प्रकार पीछे के पहियों को या आगे के पहियों को घुमाता है दोस्तों। ये ट्रांसमिशन सिस्टम है। ट्रांसमिशन सिस्टम का मतलब है जो इंजन क्रैंक शाफ्ट को जो एनर्जी देगा वह इस सिस्टम से होते हुए पीछे जाएगी, और यही प्रणाली है वो ट्रांसमिशन सिस्टम कहलाती है। फ्रंट एक्सल डिफरेंशियल ये सामने हो गया। ऑल व्हील ड्राइव क्लच, ये क्लच की बात हो रही है दोस्तों। और रियर एक्सल डिफरेंशियल, जो रियर का मतलब है वास्तविक या जो सबसे महत्वपूर्ण एक्सल है वो ये है। तो दोस्तों इसके बाद अलावा प्रत्येक पार्ट के बारे में हम ये जानकारी प्राप्त करेंगे। तो इनसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज है हम विस्तार से चर्चा है वो इंजन पर करने वाले हैं, क्योंकि जो इस व्हीकल्स का जो सबसे महत्वपूर्ण भाग है वह इंजन होता है। हम इंजन से शुरुआत करते हैं कि इंजन के कौन-कौन से भाग होते हैं और वह किस प्रकार काम करता है। इस प्रकार हम यहाँ से बढ़ते हुए लगातार प्रत्येक पार्ट के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे दोस्तों। तो सबसे पहले जानते हैं कि जो इंजन है वह क्या होता है दोस्तों। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं जो इंजन है उसके जो मुख्य भाग है वो कौन-कौन से होते हैं। तो इंजन के मुख्य भाग से वो इस आपको इस पिक्चर में नहीं दिखाई दे रहे होंगे, मुझे पता है। इसकी मैं एक अलग पिक्चर आपको दिखाऊंगा। उससे पहले उसके नाम देख लेते हैं। जो इंजन के जो मुख्य भाग हैं वो कौन, जो इंजन के मुख्य भाग है उन्हें सबसे पहला होता है cylinder block, cylinder block. Number दो है सिलेंडर हेड, नंबर तीन पिस्टन, नंबर चार पिस्टन रिंग, नंबर पाँच कनेक्टिंग रॉड, नंबर छः पिस्टन या पिन या पिन गजन pin, crank shaft, fly wheel, cam shaft. तो दोस्तों सबसे पहली बात अब मैं आपको बताऊं, जो इंजन का स्ट्रक्चर होता है उसमें जो सिलेंडर ब्लॉक और सिलेंडर हेड है उनकी मुख्य भूमिका होती है। ये कोई स्वयं है वो बड़े यंत्र नहीं है। इनका काम होता है जो छोटे मोटे अलग पुर्जे हैं उनको एक जगह बांधना या सेट करना। तो सिलेंडर ब्लॉक है इसमें बहुत सारी चीज़ें लगी होती है, और जो सिलेंडर हेड है इसमें भी काफ़ी सारे काफ़ी सारी जो छोटे मोटे यंत्र वगैरह सामान है वो इंजन का है वो लगे होते हैं। अब बात करें दोस्तों हम नंबर तीन है पिस्टन। तो पिस्टन है वो इंजन का सबसे मुख्य भाग है। पिस्टन ही है जो जले हुए ईंधन ईंधन से जो आपको उष्मा ऊर्जा प्राप्त होती है, उसमें ऊर्जा के द्वारा जो यांत्रिक ऊर्जा पर बनाई जाती है इंजन के द्वारा, वो पिस्टन ही इसमें मुख्य काम करता है। क्योंकि जो ये पिस्टन है वो जब हम इंजन में तेल डालते हैं तो तेल जलता है, जलने से जो उष्मा ऊर्जा उत्पन्न होती है, उस उष्मा ऊर्जा के कारण जो ताप और दाब के कारण जो गैसों के कारण जो अनेक प्रकार की गैसें हैं उनका क्या होता है, एक्सप्रेशन होता है, एक्सपेंशन मतलब फैलाव होता है। उसके फैलाव से ये पिस्टन है वो नीचे प्रेस होता है, मतलब नीचे दबता है। नीचे दबने के कारण ये पिस्टन गति करता है। पिस्टन के गति करने से जो ये क्रैंकशाफ्ट है, आपको दिखाई दे रही है क्रैंकशाफ्ट, ये गति करती है। इस प्रकार क्रैंकशाफ्ट के गति करने से आगे जो ट्रांसमिशन सिस्टम उसके द्वारा पहियों को घुमाया जाता है। तो इसमें इंजन का जो मुख्य भाग है वो पिस्टन होता है। अब बात करें पिस्टन रिंग की, तो इनके बारे में विस्तार से हम मैं आपको चित्र भी दिखाऊंगा, डायग्राम दिखा के संपूर्ण इसका स्ट्रक्चर बताने वाला हूं। आप चिंता नहीं करें दोस्तों, लगातार बने रहिए हमारे इस वीडियो के साथ में। पिस्टन रिंग है, पिस्टन रिंग इस काम करती है क्योंकि वो पिस्टन है वो गति करता है। तो इंजन में अगर ये गति कर रहा है तो जो विभिन्न प्रकार की जो गैसें हैं या जो ईंधन डाला जाएगा वो ईंधन है दहन होगा, दहन यानी जलेगा, तो जो आग होगी बहुत ज़्यादा टेम्परेचर पर, तथा जो सिलेंडर आगे पीछे हो रहा है, सिलेंडर सॉरी पिस्टन, तो आपको पता है पिस्टन का घर्षण तो होगा ही। तो इस घर्षण को कम करने के लिए जो ऑयल काम में लिया जा रहा है, लुब्रिकेंट ऑयल है जो जिसे जिसे कहते हैं हम, तो जो वो लुब्रिकेंट ऑयल है वो जो ईंधन जल रहा है वहां तक नहीं जाए, क्योंकि जहां ईंधन जल रहा है वहां पिस्टन जा रहा है, एक सिरा पिस्टन का जा रहा है, और पिस्टन का घर्षण कम करने के लिए हम ऑयल काम में ले रहे हैं, तो जो ये ऑयल है वो ईंधन जलने के स्थान पर न जाए, इसके लिए पिस्टन की रिंग काम में ली जाती है। इसके अलावा अलावा बात करें दोस्तों हम कनेक्टिंग रोड की, तो कनेक्टिंग रोड का काम है कि जो ये क्रैंकशाफ्ट है, क्रैंकशाफ्ट ये पिस्टन है, इस क्रैंकशाफ्ट को घुमाता है, तो ये पिस्टन डायरेक्ट क्रैंकशाफ्ट को नहीं घुमाता, ये पिस्टन इस कनेक्टिंग रोड से जुड़ा होता है और ये कनेक्टिंग रोड है वो क्रैंकशाफ्ट के द्वारा आपस में ये तीनों आपस में जुड़ गए, मतलब पिस्टन है वो कनेक्टिंग रोड से जुड़ेगा और कनेक्टिंग रोड है वो क्रैंकशाफ्ट से जुड़ेगी, इस प्रकार एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। अब बात करें हम फ्लाई व्हील की, तो फ्लाई व्हील एक प्रकार का व्हील नाम से पता चल रहा है कि ये पहिया है। ये क्या काम करता है, क्योंकि आपको पता है पिस्टन है वो गति करता है, हो सकता है एक टाइम ऐसा आ जाए कि जो इंजन है उसको ईंधन न मिले या हवा न मिले, कुछ क्षणों के लिए, एक सेकंड के सौवें भाग के लिए अगर नहीं मिलता है तो ये क्रैंकशाफ्ट रुकेगी तो नहीं। हमें पता है गाड़ी को कभी कभी तेल नहीं मिलता फिर भी वो वापस एक बार रुकती है, वापस शुरू हो जाती है। तो उसमें जो मेंटेनेंस रखता है जो कॉम्बिनेशन बनाए रखता है वो होता है फ्लाई व्हील। फ्लाई फ्लाई व्हील एक प्रकार का मोटा पहिया है, जो हम मारवाड़ी भाषा में कहें या साधारण भाषा में कहें कि ये एक प्रकार अगर राउंड पकड़ लेता है तो एक बार अगर पिस्टन इस क्रैंकशाफ्ट को नहीं भी घुमाएगा तो इस फ्लाई व्हील की इतनी गति होगी, इसमें इतनी पावर होगी कि ये बिना पिस्टन की पावर के इस क्रैंकशाफ्ट को घुमाता रहेगा। इस फ्लाई व्हील को क्रैंकशाफ्ट के ऊपर लगाया जाता है दोस्तों। इसके अलावा बात करें दोस्तों, जो ये क्रैंकशाफ्ट है इसके ऊपर ये फ्लाई व्हील लगाया और फ्लाई व्हील क्रैंकशाफ्ट घूमेगी तो फ्लाई व्हील भी घूमेगा। तो क्रैंकशाफ्ट को ऊर्जा कहाँ से मिल रही है? कनेक्टिंग रोड से। कनेक्टिंग रोड कहाँ से हिल रहा है? पिस्टन के द्वारा। तो जो ये क्रैंकशाफ्ट घूम रही है और क्रैंकशाफ्ट फ्लाई व्हील को घुमा रहा है, लेकिन क्रैंकशाफ्ट को जो एनर्जी यहाँ ऊपर से आ रही है, ये अगर एक एक क्षण के लिए नहीं भी आए तो ये फ्लाई व्हील क्योंकि ये भारी है तो ये इस क्रैंकशाफ्ट को घुमाता रहेगा। अब बात करें केम शाफ्ट, ये भी एक प्रकार का महत्वपूर्ण भाग है इंजन का। केम शाफ्ट है वो जो आपको पता है कि इंजन है उसमें हम एक तो ईंधन डालेंगे, एक हवा डालेंगे, दूसरी बात जो इनको जलाएंगे, जलाने के बाद में जो गैसें निकलेंगी उसका एक्सप्लेशन होगा और पिस्टन घूमेगा। इसके बाद में जो जली हुई गैसें हैं जिसे हम गाड़ी का धुआं कहते हैं वो बाहर निकलेगा। तो उसके लिए एक तो ईंधन है जैसे डीजल पेट्रोल है वो अंदर आने के लिए तथा जली हुई गैसें मतलब धुआं बाहर निकलने के लिए दो वाल्व लगे होंगे, लगाने होंगे, जिन्हें हम वाल्व कह सकते हैं या पोर्ट कह सकते हैं। तो उन वाल्व को ऑन ऑफ करने के लिए ये केम शाफ्ट लगी होती है जो सबसे ऊपर लगी होती है। अब दोस्तों बात करें ये केम शाफ्ट है या वो जो वाल्व है वो किस प्रकार काम करते हैं वो आगे बताएंगे। इसके अलावा बचा रोकर आर्म, रोकर आर्म है वो एक प्रकार का इसमें पार्ट है, इसका भी एक पार्ट है जो ये वाल्व है इनको ऑन ऑफ करने के काम आता है, मैं आगे बताऊंगा आपको। इसके अलावा दोस्तों बात करें जो स्पार्क प्लग है, अन्य पार्ट्स में स्पार्क प्लग है, आपको सबको पता होगा क्या काम आता है। स्पार्क प्लग के बारे में तो आप जानते होंगे, ये तो एकदम सिंपल है कि स्पार्किंग करने के काम आता है। जो डीजल इंजन होते हैं उनमें क्या है, जो गैस है उनका संपीड़न होता है, उस संपीड़न के द्वारा ही जो ईंधन जल जाता है। लेकिन जो पेट्रोल इंजन होते हैं इनमें क्या वो संपीड़न का काम नहीं होता, वो केवल स्पार्क प्लग के द्वारा उस ईंधन को जलाया जाता है। मतलब जो पेट्रोल है उसको जलाएगा कौन? स्पार्क प्लग के द्वारा चिंगारी पैदा की जाएगी, उस चिंगारी के द्वारा वो पेट्रोल जलेगा और पेट्रोल जलने से जो गैसें उत्पन्न होंगी उनका फैलाव होगा, वो दाब डालेगी तो दाब डालने से पिस्टन घूमेगा। अब इग्निशन डिवाइस, कार्बोरेटर, कार्बोरेटर भी आपको पता है पेट्रोल इंजन में होते हैं और ये किस काम आता है? हवा और पेट्रोल का जो मिश्रण है वो करके इंजन को प्रदान करता है। अब है मैनीफोल्ड, इसके अलावा vibration damper, air filter, oil filter, ये इसके अन्य भाग हैं। तो सबसे पहला जो हमारा भाग था सिलेंडर ब्लॉक। इससे पहले मैं आपको दोस्तों बता दूं कि अब हम इंजन के प्रत्येक पार्ट के बारे में विस्तार से चर्चा करने वाले हैं। तो सबसे पहली बात आती है कि ये इंजन है क्या, इंजन करता क्या है।
भी इंजन की जरूरत क्यों पड़ती है। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊं, आप सबको पता है जो डीजल है, पेट्रोल है, जो ये हमारे ईंधन है, ये क्या होते हैं? ये हमारा एक प्रकार का रासायनिक पदार्थ है। ये क्या है? रासायनिक पदार्थ। और हमें क्या चाहिए? क्रैंकशाफ्ट को घुमाते हुए टायरों को घुमाना, मतलब हमें चाहिए यांत्रिक ऊर्जा। तो जो ये रासायनिक पदार्थ है, इनमें रासायनिक ऊर्जा होती है। इस रासायनिक ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने का जो सबसे अच्छा माध्यम है वही क्या है? इंजन है। अब चलो दे, दोस्तों देखते हैं कि इंजन की परिभाषा क्या है। मैं आपको साधारण भाषा में बताऊं कि इंजन एक ऐसा यंत्र है जो कि रासायनिक ऊर्जा को सबसे पहले ऊष्मा ऊर्जा में बदलता है और ऊष्मा ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है, वही क्या है? इंजन है। इसके अलावा दोस्तों बात करें हम कि अगर इंजन किसे कह सकते हैं कि जिसमें गति हो, एक ऐसा यंत्र जिसमें गति हो जो किसी भी प्रकार के कार्य को करने में सहायता करे, वो क्या कहलाता है? इंजन कहलाता है। जैसे हमारे पास रासायनिक पदार्थ है, रासायनिक पदार्थ है, उसमें रासायनिक ऊर्जा होती है। इस रासायनिक ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने के लिए हमें क्या करता है? इस हमारी सहायता करता है। कौन करता है? इंजन करता है। तो इसके इस प्रकार ये इंजन की परिभाषा हो गई। अब इस इंजन के जो मुख्य भाग थे उनमें सबसे पहला था सिलेंडर ब्लॉक। तो हम सिलेंडर ब्लॉक के बारे में चर्चा करते हैं दोस्तों। जैसा कि आपको इसके अंदर दिखाई दे रहा होगा कि सबसे पहला है हमारा सिलेंडर ब्लॉक। सिलेंडर ब्लॉक किसे कहते हैं वो मैं आपको बताऊंगा। इससे पहले मैं आपको कुछ तस्वीर दिखाने वाला हूं। आपके सामने देखो ये सिलेंडर ब्लॉक का डायग्राम है। सबसे यहाँ लगा हुआ है कूलिंग वाटर जैकेट। सबसे पहले दोस्तों मैं बता दूं कि जो ये सिलेंडर ब्लॉक है, इस ये इंजन का एक सबसे महत्वपूर्ण, हम इंजन की बॉडी कह सकते हैं इसको, जिसमें इंजन के अनेक पार्ट है वो लगे रहते हैं और ये इंजन का सबसे महत्वपूर्ण भाग है। तो सबसे पहले देखो कूलिंग वाटर जैकेट, मतलब वाटर, ठंडा पानी जो इस इंजन को ठंडा करने का काम करेगा वो यहाँ डाला जाता है। सिलेंडर बोर, सिलेंडर बोर जहाँ पिस्टन घूमता है वो उस भाग का जो अंदरूनी भाग है उसे सिलेंडर बोर कहते हैं दोस्तों। इसके अलावा बात करें हम, ये हो गया cooling water jacket, cylinder bore हो गया। Four valve push rod, valve push rod मतलब जो वाल लगे रहते हैं ईंधन को डालने के लिए और धुएं को बाहर निकालने के लिए, दो वाल होते हैं दोस्तों। तो इन रोल जो ये वाल होते हैं इनको ऑन करने के लिए, ऑफ करने के लिए जो पुश रोड होती है, एक रोड काम में आती है जो जिसे हम रोक कर, जिसे हम कैम शाफ्ट कहते हैं, कैम शाफ्ट के ऊपर रोककर आर्म लगा रहता है, वो काम करता है। इसके अलावा बात करें हम इंजन ब्लॉक, ये इंजन ब्लॉक हो गया। इसके अलावा ये पंप है, वो माउंटेनिंग पंप है, यहाँ काम कर रहा है। ये केम शाफ्ट हो गई और ये हो गई टाइमिंग जो बेल्ट है वो। तो इस प्रकार दोस्तों ये सिलेंडर ब्लॉक का स्ट्रक्चर हो गया। अब सिलेंडर ब्लॉक के बारे में जो महत्वपूर्ण जानकारी है वो हम पढ़ने वाले हैं दोस्तों। तो दोस्तों मैं सिलेंडर ब्लॉक को विस्तार से बताने से पहले मैं बता दूं कि आप सिलेंडर जो ये ब्लॉक है इसका स्ट्रक्चर देख लीजिए आप एक बार। मैं इससे पहले आपको तीन से तीन से चार वो इमेज दिखाने वाला हूं ताकि आपको ये जो सिलेंडर ब्लॉक है वो क्या काम करता है वो समझ में आ जाए। दोस्तों आप सबको पता है, यहाँ देखो ये खांची बने हुए हैं, ये क्या काम करते हैं, पिस्टन के लिए निर्धारित स्थान है। तो जो पिस्टन है वो किस प्रकार काम करता है मैं इसके संबंध में आपको बताने वाला हूँ दोस्तों। इससे पहले मैं आपको एक दो तस्वीर दिखाता हूँ ताकि आपको ये टॉपिक है आसानी से समझ में आ जाए दोस्तों। सबसे पहले मैं आपको जो ये इंजन है उसके साइड एरर, साइड से जो इमेज है वो दिखाने दिखाई दे रही है आपको कि इसमें जो प्रत्येक पार्ट है उसको दर्शाया गया है कि जो ये क्रैंक शाफ्ट है अंतिम छोर पर ये घूम रही है, क्रैंक पिन हो गई, क्रैंक केस हो गया, cylinder block, connecting rod, piston rings, piston pin, wrist pin, exhaust manifold, intake manifold, throttle, air cleaner है, रॉकर आर्म है, वाल्व स्प्रिंग है वाल्व को बंद करने के लिए, वाल्व गाइड है, पुश रोड है, फ्यूल इंजेक्टर है मतलब ईंधन यहाँ से डाला जा रहा है, कंबसन चैम्बर, कंबसन यानी होता है जलाना, मतलब जहाँ ईंधन जलता है वो चैम्बर बना हुआ है यहाँ। यहाँ केम है, ये केम शाफ्ट है, और यहाँ वाटर जैकेट है मतलब जहाँ पानी को डाला जाता है ताकि इंजन गर्म ना हो। और ये कनेक्टिंग रॉड बियरिंग है, मतलब जो कनेक्टिंग रॉड है पिस्टन और कैम शाफ्ट को, क्रैंक शाफ्ट को जोड़ने के लिए वहाँ वो कनेक्टिंग रॉड होती है दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों बात, ये हमारा पिस्टन है, इसमें देखो पिस्टन केवल इतना ही है दोस्तों जितना इस तस्वीर में दिख रहा है। ये नीचे का हिस्सा है वो कनेक्टिंग रॉड है, वो आपको मैं आगे दिखाऊंगा। तो दोस्तों इसमें जो सबसे पहले पिस्टन क्राउन्स, ये टॉप कंप्रेशन रिंग हो गई, सेकंड कंप्रेशन रिंग हो गई, ऑयल कंट्रोल रिंग हो गई। मतलब ये कंप्रेशन रिंग क्या करती है कि जो ऊपर जो ईंधन जलेगा इसके, तो उस ईंधन से जो गैसें उत्पन्न होंगी उनमें बहुत ज़्यादा प्रेशर होगा, प्रेशर के कारण तो ये पिस्टन गति करेगा। तो जो ये प्रेशर वाली गैसें हैं वो नीचे ना आ सके, यहाँ जो खाली स्थान है यहाँ ना आ पाए इस इसके पास से, तो इसके लिए क्या है, top compression ring, second compression ring, इसके नीचे ऑयल कंट्रोल। अब आपको पता है जो ये हिस्सा है पिस्टन का, ये लगातार घर्षण होगा, इस घर्षण को कम करने के लिए क्या किया जाएगा, यहाँ ऑयल डाला जाएगा ताकि इसका घर्षण कम हो, लुब्रिकेंट ऑयल है। तो इस ऑयल को ऊपर न जाना जा सके ऑयल, इसके लिए यहाँ ये ऑयल कंट्रोल रिंग लगी रहती है। इसके अलावा दोस्तों बात करें हम रिस्ट पिन है, वो क्या काम करेगी, जो ये पिस्टन है ये नीचे का हिस्सा है क्या है, कनेक्टिंग रोड है, और ये ऊपर का हिस्सा ये पिस्टन है। तो इन दोनों को आपस में जो जोड़ने वाली है तो ये रिस्ट पिन है, स्नैप रिंग है, ये काम करती है, मतलब ये आपस में यहाँ से जुड़े रहते हैं। इसके अलावा बात करें पिस्टन स्कर्ट है, देखो वैसे देखो साधारण भाषा में स्कर्ट का मतलब होता है घाघरा, या घाघरा या स्कर्ट, स्कर्ट का मतलब होता है बाहरी भाग, जो बाहरी भाग होता है या बाहरी खोल कहें स्कर्ट। तो यहाँ पिस्टन स्कर्ट का मतलब है जो पिस्टन का जो बाहरी भाग है उसकी बात हो रही है। इसके अलावा दोस्तों बात करें कनेक्टिंग रोड शाफ्ट है, कनेक्टिंग रोड केप हो गई, बियरिंग मतलब बेयरिंग्स हो गए, connecting rod bolt nut bolt हो गए, स्नैपरिंग हो गई। इस प्रकार ये पिस्टन का सिंबल। अभी हमने पिछली स्लाइड में पिस्टन देखा था, पिस्टन के नीचे जो कनेक्टिंग रोड थी वो दोस्तों आपको सबको पता है इस इस सिरे से जुड़ी हुई थी। तो इसमें रोड स्मॉल एंड है, रोड बसिंग है, कनेक्टिंग रोड है, ये क्या है कनेक्टिंग रोड है, आई बीम, रोड बोल्ट है, मतलब इसको जोड़ने के लिए बोल्ट नट बोल्ट कसे जाते हैं, रोड केप है, रोड नट है, ये इसके भाग है। किसके, जो ये कनेक्टिंग रोड है इसका एक एक पिक्चर और दिखाता हूँ मैं। यहाँ देख सकते हो जो ये आपके सामने जो हिस्सा दिख रहा है ऊपर की ओर, ये क्या है, यही हिस्सा है जो पिस्टन में अंदर जाकर यहाँ फिट किया जाता है। किसके द्वारा, जो पिस्टन पिन है, गजन पिन है, वो इसके इसमें लगाकर इसको मतलब पैक कर दिया जाता है दोस्तों। इस प्रकार आगे बात करें इसके अलावा, इसके अलावा दोस्तों ये देखो चित्र है, ये फ्लाई व्हील का है। फ्लाई व्हील क्या काम करता है दोस्तों, मैंने बताया कि जो इंजन का मुख्य काम होता है क्रैंक शाफ्ट को घुमाना। क्रैंक शाफ्ट घूम तो जाती है पिस्टन की गति से, लेकिन कभी कभी क्या होता है अवरोध होता है या उस पर ज़्यादा पिस्टन पर ज़्यादा लोड न पड़े या उसकी गति है वो लगातार बनी रहे एक समान, इसके लिए क्या है ये फ्लाई व्हील मतलब एक प्रकार का मोटा पहिया होता है जो क्रैंक शाफ्ट पर लगाया जाता है। अगर क्रैंक शाफ्ट पिस्टन के द्वारा घूम रही है तो ये पहिया भी घूमेगा और इसमें काफ़ी वजन होने के कारण ये क्या है अपनी स्पीड के कारण या मोटा होने के कारण ये क्रैंक शाफ्ट को घुमाने में मदद करता है। आप सबको पता है कि जिसकी गति ज़्यादा हो, जिसमें भार ज़्यादा हो, वो पहिया अगर घूम गया एक बार तो उसको रोक पाना संभव कठिन है। तो इस प्रकार ये फ्लाई व्हील हो गया दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों बात करें, इसके अलावा दोस्तों ये रोकर आर्म हो गई, जो रोकर आर्म पहले आया था कि रोकर आर्म क्या होता है। रोकर आर्म है, ये रोकर शाफ्ट है। रोकर आर्म जो आपको यहाँ दिखाई दे रहा है देखो ये है, ये रोकर आर्म है, वो रोकर शाफ्ट के ऊपर लगते हैं दोस्तों। तो ये रोकर शाफ्ट है जिस पर रोकर आर्म लग रहे हैं। ये क्या करते हैं, वाल्व को बंद करने या वाल्व को ऑन ऑफ करने के लिए काम में आते हैं। दोस्तों आगे बात करें, ये रोकर आर्म का आप चित्र देख सकते हैं, एक ये चित्र भी है रोकर आर्म का। तो इस प्रकार दोस्तों हम एक एक के एक एक के बाद एक के वो चित्र हैं वो डायग्राम के साथ देख सक देख रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों ये एयर फिल्टर हो गया, इसमें देखो ये लिख रखा है जो क्या है कि राउंड फिल्टर्स है ये। एच का मतलब हाइट हो गया, I D मतलब इनर डायमीटर, ओ डी मतलब आउटर डायमीटर। डायमीटर एक माप है जो आपको इसमें देखो चित्र में दिखाई दे रहा है कि ये कहाँ से कहाँ तक होता है। जो ये बाहर का हिस्सा है इसको आउटर कहते हैं, जो अंदर का हिस्सा है इसको इनर डायमीटर कहते हैं। डायमीटर एक लंबाई का सूचक है या माप। तो दोस्तों अगर हमारा जो ये वीडियो है पसंद आ रहा है तो इसको लाइक कमेंट और शेयर करना ना भूलें दोस्तों।
ये भी एक प्रकार का एयर फिल्टर है। इस प्रकार ये आप देख सकते हैं जो ऑयल फिल्टर है, ऑयल फिल्टर की कार्यप्रणाली कैसी है वो बता इसमें बताई गई है। सबसे पहले देखो ये केवल ये ऑयल फिल्टर इतना ही है। <clears throat> सबसे पहले इसमें देखो क्या है, जहाँ रेड सिग्नल्स है, जहाँ वहाँ से क्या हो रहा है, ईंधन आ रहा है। ये देखो रेड है तो मतलब यहाँ से ईंधन अंदर आ रहा है, यहाँ क्या हो रहा है, ईंधन आ रहा है। ये जैसे ईंधन यहाँ आया दोनों साइड से, तो यह यहाँ से होकर फिल्टर होकर अंदर आया दोनों साइड से, अंदर आकर वापस जहाँ से हरी है वहाँ से वापस ऊपर निकल जाता है। तो इस प्रकार ये ऑयल फिल्टर का काम होता है दोस्तों। इसके अलावा बात करें दोस्तों आगे, ये भी एक पेट्रोल इंजन के लिए मुख्य भाग है, ये है स्पार्क प्लग दोस्तों। तो स्पार्क प्लग का क्या काम होता है सबको पता है। ये ग्राउंड इलेक्ट्रोड है, ये थ्रेड है, थ्रेड जिसे हम चूड़ी कहते हैं साधारण भाषा में। गास्केट हो गया, इंसुलेटर हो गया, रिप्स हो गई, टर्मिनल नट है, ग्लास रेसिस्टर है। ग्लास यानी होता है शीशा, ये रेसिस्टर ये प्रतिरोध के रूप में काम करता है। बाहरी जो भाग है वो इसे बचा बचा रहे। Centre electrode with copper core, copper का बना हुआ है जो सेंटर के लिए इलेक्ट्रोड बनी हुई है, मतलब ये एक लगभग पट्टी सी बनी हुई है अंदर से, रोड बनी हुई है अंदर। तो इस प्रकार ये क्या हो गया, स्पार्क प्लग हो गया। स्पार्क प्लग का क्या काम होता है, जो कार्बोरेटर के द्वारा जो पेट्रोल और हवा का मिश्रण इंजन के अंदर भेजा जाता है उसको कंप्रेस करके उसको जलाने का काम करता है। जलाने से जो गैसें उत्पन्न होंगी वो पिस्टन को गति प्रदान करेगी और पिस्टन की गति क्रैंकशाफ्ट को घुमाएगी और क्रैंकशाफ्ट है वो इंजन को मतलब जो यांत्रिक ऊर्जा को देगा और यांत्रिक ऊर्जा इस प्रकार पहियों को घुमा देगी दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों मैं सबसे पहले आपको जो थ्योरेटिकल बातें हैं, लिखित बातें हैं, वो न बताते हुए केवल चित्रों से बता रहा हूँ एक बार। इसमें आप देख सकते हैं दोस्तों सबसे पहले कि ये एक डायग्राम है किसका, पिस्टन घूमने का स्ट्रक्चर मैं आपको बता रहा हूँ कि जो सबसे ऊपर है वो क्या है, एक तो इनलेट वॉल्व है, इनलेट वॉल्व मतलब यहाँ से ईंधन आएगा। एग्जॉस्ट वॉल है, यहाँ से जहरीली गैसें या जो गैसें हैं, जली हुई गैसें हैं, वो निकलने का वाल है। ये दो वाल हो गए दोस्तों। सबसे पहले ये पिस्टन रिंग्स है और ये स्वयं पिस्टन है। अब दोस्तों होता क्या है, जो मैंने बताया था कि ये सबसे नीचे क्या क्रैंकशाफ्ट है। अब इंजन का काम क्या है, इंजन को अंतिम रूप से जो यांत्रिक ऊर्जा मिलेगी इस इसी क्रैंकशाफ्ट से मिलेगी और ये क्रैंकशाफ्ट घूमेगी तो इसके साइड में वापस जो ट्रांसमिशन सिस्टम लगा रहता है वो इस क्रैंकशाफ्ट के माध्यम से ही गति करते हैं और वो ही जो गति है आगे जाकर पहियों को घुमाने का काम करती है दोस्तों। तो ध्यान से समझना दोस्तों कि ये किस प्रकार काम करता है। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बताऊं कि देखो ये एक वॉल ये हो गया जहाँ से जो गैसें बाहर निकलती धुआं निकलेगा, एक ये हो गया जहाँ से ईंधन आएगा, सबसे पहली बात। इसके अलावा बात करें दोस्तों, ये जो सिलेंडर है इसको हम सिलेंडर कहते हैं। किसको कहते हैं, जो ये पिस्टन गति कर रहा है, पिस्टन का जो ये स्ट्रक्चर है जिसमें ये पिस्टन वगैरह वाल वगैरह जो ये स्पार्क प्लग लगा हुआ है दोस्तों, यहाँ देखो ये, और यहाँ जो ये क्रैंकशाफ्ट लगी हुई है, ये, ये जो सामान है फिट किया गया है, किसमें किया गया है, एक सिलेंडर ब्लॉक में फिट किया गया है दोस्तों। तो सिलेंडर का मैं आपको बता, तो दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ कि जो ये पिस्टन घूमने का काम है वो किस प्रकार होता है दोस्तों। तो सबसे पहले होता क्या है, यहाँ से ईंधन है, वन मिनट, यहाँ से अब ईंधन अंदर आएगा। सबसे पहले ईंधन नहीं आएगा दोस्तों, इससे पहले कुछ काम और होगा। जो ये आपके सामने जो पार्ट दिख रहा है आपके सामने, मैं आपको बताऊं कहाँ से, लगभग यहाँ से, इसमें जो ये नीचे का हिस्सा है ये बीडीसी कहलाता है, मतलब बी डी सी, और जो टॉप का हिस्सा है यहाँ का ये टीडीसी कहलाता है दोस्तों, टीडीसी। अब इसकी जो फुल फॉर्म है वो क्या है, टीडीसी के तो टॉप डेड सेंटर, नीचे हो गया जो बीडीसी है वो बॉटम डेड सेंटर, टॉप यानी सबसे ऊपर का, और बी बॉटम, बी से बॉटम, बॉटम यानी नीचे का। ये पिस्टन है वो गति कहाँ से कहाँ तक करता है, टीडी से बीडीसी, बीडीसी से टीडीसी, मतलब ये इस प्रकार एक बार ऊपर एक बार नीचे, वापस ऊपर नीचे ऊपर नीचे, इस प्रकार ये गति करेगा दोस्तों। तो सबसे पहली जो बात होगी पिस्टन के काम करने की, सबसे पहले जो इनलेट वॉल्व है जो आपको यहाँ दिख रहा है, इनलेट वॉल्व क्या होगा, ओपन होगा, और इसके द्वारा यहाँ क्या आ जाएगा, ईंधन आ जाएगा। इस स्थिति में जो एग्जॉस्ट वॉल्व है वो क्लोज रहेगा दोस्तों। इनलेट वॉल्व से ईंधन आया, एग्जॉस्ट वॉल्व अभी बंद है, और जो ये पिस्टन है ये उप, अभी ऊपर है, ऊपर की अवस्था में है, और ये नीचे आया। नीचे आते ही ये जो ईंधन है उसको अपनी ओर खींचेगा। नीचे खींचने पर ऊपर से जो कार्बोरेटर लगा हुआ है दोस्तों, इस नली से जो कार्बोरेटर है वो हवा और पेट्रोल के मिश्रण को इसके अंदर डाल देगा। अभी तक क्या है, जो एग्जॉस्ट वाले वो बंद है, केवल इनलेट वॉल्व चालू है। जैसे ही पिस्टन यहाँ तक नीचे आया, नीचे आते ही ये जो मार्ग है वो बंद हो जाएगा, क्योंकि इसको ईंधन पूरा मिल चुका है। पिस्टन नीचे आया मतलब इसने हवा और पेट्रोल के मिश्रण को अपनी ओर खींचा और इस जो ये भाग है यहाँ दिखाई दे रहा है, इस भाग को पूरा भर लिया ईंधन से। तो ये अभी क्या है, पिस्टन नीचे की अवस्था में है दोस्तों। तो जो ये मुख्य भाग है यहाँ सिलेंडर हेड का, जो जहाँ ईंधन दहन होगा, ये ईंधन मतलब पेट्रोल हवा से भरा हुआ है। पिस्टन यहाँ नीचे की गति में है, मतलब बीडीसी पर है अभी। तो अब क्या होगा, वापस जो ये पिस्टन है वो ऊपर की तरफ जाएगा। कहाँ जाएगा, बीडीसी से टीडीसी तक, मतलब यहाँ से लेकर यहाँ तक आएगा। तो इसमें होगा क्या, जो इनलेट वॉल है वो अभी बंद है, नया ईंधन इसको नहीं लेना एक बार इस राउंड में। तो इनलेट वॉल बंद है, एग्जॉस्ट वॉल भी, ये वॉल भी बंद रहेगा, क्यों अभी जो गैस है वो जली नहीं है। तो हवा पेट्रोल का जो मिश्रण है आपके सामने जो यहाँ दिख रहा है, ईंधन भरा हुआ है हवा और पेट्रोल का, इसका क्या होगा, संपीड़न होगा। संपीड़न यानी होता है कंप्रेस करना, मतलब दबाना, इसको मतलब एक जगह प्रेषित करना, मतलब इसको दबाने से क्या होगा, इसमें दाब और ताप दोनों बढ़ जाएगा।
जो जैसे संपीड़न होगा इसका या कंप्रेस करेंगे इसको इस पिस्टन के द्वारा, पिस्टन ऊपर जाने से, क्योंकि अभी ये खुली खुली जगह है, जैसे ही पिस्टन ऊपर जाएगा तो इनको दोनों तरफ से दबाया जाएगा। ऊपर से वाल बंद है, नीचे से पिस्टन है, इन पेट्रोल और हवा के मिश्रण को दबाएगा। संपीड़न के कारण क्या होगा, दाब भी बढ़ जाएगा और ताप मतलब जो टेम्परेचर है वो दोनों बढ़ जाएंगे। जैसे ही फुल स्पीड में ये दाब और ताप बढ़ जाएंगे, इतने में क्या है, जो ये स्पार्क प्लग है ये एक चिंगारी पैदा करेगा दोस्तों। जैसे ही चिंगारी पैदा करेगा, आपको पता है पेट्रोल चिंगारी चाहिए इसको, तो इसको तो जलना ही होता है। जैसे ही स्पार्किंग होगी, स्पार्किंग होते ही जो हवा और जो पेट्रोल का मिश्रण है वो जल जाएगा दोस्तों। अभी दोस्तों जो ये पिस्टन है वो ऊपर टीडीसी पर है। कहाँ है? टीडीसी पर। जैसी स्पार्किंग हुई है टीडीसी पर आते ही स्पार्क प्लग ऑन हो जाएगा। जैसे ही स्पार्क प्लग ऑन होगा, स्पार्किंग होगी तो ईंधन का जलना है वो शुरू हो जाएगा। जैसे ही ईंधन जलेगा यहाँ दोस्तों, इसको मैं एक बार डिलीट करता हूँ। जैसे ही ईंधन जलना शुरू होगा तो यहाँ गैसें बनेगी और ये गैस है वो क्या करेगी, ताप दाब जलने के कारण बंद बढ़ जाएगा। जो ताप और दाब है वो ईंधन के जलने के कारण क्या होगा, जो तापमान भी बढ़ जाएगा और दाब है जो गैसों का, जो पेट्रोल के जलने से उत्पन्न होगी, उन गैसों का जो ताप और दाब है वो बढ़ जाएगा, प्रेशर बढ़ जाएगा। और ये ताप और दाब है प्रेशर पिस्टन को बीडीसी की ओर धकेलेंगे। मतलब जो ये ताप और दाब बढ़ा है वो क्या करेंगे, जो इस पिस्टन अभी ऊपर यहाँ इस, इस अवस्था में ये गैसें क्या करेंगी, इस पिस्टन को नीचे की तरफ धकेलें, धकेल देगी दोस्तों। जब नीचे की ओर आएगा तो पिस्टन है वो गति करने लगेगा और पिस्टन है वो वापस टीडीसी से बीडीसी की तरफ आ जाएगा दोस्तों। ये पिस्टन वो टीडीसी बीडीसी पर आ गया, सिलेंडर में गैसों का फैलाव हो गया, एक्सपेंशन हो गया। मतलब जो गैसें हैं वो इसको नीचे प्रेस करेगी और अपनी जगह बनाएगी। जैसे ही नीचे आया, सिलेंडर में गैसों का फैलाव हुआ, दोनों वाल अभी भी ऊपर से बंद है दोस्तों, न तो ईंधन नया आ रहा है न गैसें निकल रही है। दोनों वाल बंद है, पिस्टन को कार्य करने की शक्ति मिल जाएगी, क्योंकि जैसे यहाँ ये ईंधन जलता है तो ये ईंधन में गैसें होंगी, गैसें इस पिस्टन को नीचे की तरफ धकेलेंगी। जैसे ही पिस्टन नीचे आएगा तो ये रोड के माध्यम से इस क्रैंकशाफ्ट को घुमा देगा। ये इस राउंड में घूमेगी दोस्तों। देखो ये जैसे ये पिस्टन ऊपर नीचे होगा, ये पिस्टन ऊपर नीचे होगा तो ये क्या क्रैंकशाफ्ट है वो गोल घूमती रहेगी। इस प्रकार ये पिस्टन है वो गति करता रहेगा। तो दोस्तों हुआ क्या है कि जैसे ही जो पिस्टन है, पिस्टन ऊपर जाके नीचे आएगा तो क्रैंकशाफ्ट को एक बार पावर मिल जाएगी, मतलब ये एक बार गोल घूम जाएगी। मतलब इसके जो दो, दो कार्य होंगे, ऊपर जाकर नीचे आना तो क्रैंकशाफ्ट का एक चक्कर पूरा हो जाएगा। मतलब पिस्टन के दो चक्कर होंगे, ऊपर जाकर वापस नीचे आना और क्रैंकशाफ्ट का एक चक्कर पूरा हो जाएगा दोस्तों। अब इस स्थिति में क्या है, पिस्टन नीचे है दोस्तों, पिस्टन कहाँ है, नीचे।
अभी भी जो जली हुई गैसें हैं वो अंदर ही है। वापस तीसरी प्रक्रिया होगी, तीसरी नहीं चौथी प्रक्रिया हो रही है जो एग्जॉस्ट स्ट्रोक की होगी। अब जो एग्जॉस्ट गैसें उनको एग्जॉस्ट करनी है, वापस बाहर निकालना है। पिस्टन बीडीसी पर है, अभी बी पर है, एग्जॉस्ट वॉल है वो ओपन हो जाएगा। जो एग्जॉस्ट वॉल है इसको ओपन कर दिया जाएगा, किसके द्वारा, जो केम शाफ्ट है उसके द्वारा। जैसे वो ओपन होगा तो इनलेट वॉल है अभी भी बंद है, क्योंकि अभी जो जली हुई गैसें उनको बाहर निकालना है। हाई प्रेशर के कारण जो जली हुई गैसें हैं यहाँ वो अभी भी प्रेशर में है, इन्होंने अपनी ऊर्जा वो नीचे दे दी है। तो जो जली हुई गैसें हैं, अब ये पिस्टन वापस जैसे इस राउंड में आकर यहाँ आएगा तो पिस्टन अपने आप ऊपर की ओर जाएगा। पिस्टन जब ऊपर जाएगा बीडीसी टीडीसी की ओर, तो जो जली हुई गैसें हैं इस वॉल के द्वारा बाहर निकल जाएगी और ये किस रूप में आएगा, धुआं के रूप में बाहर निकल जाएगी दोस्तों। तो इस प्रकार जो ये पिस्टन है वो काम करता है। यही प्रक्रिया पूर्णतः वापस शुरू होगी। सबसे पहले पिस्टन है वो टीडीसी शुरू होकर वापस बीडीसी पर इनलेट वाल्व ओपन हो जाएगा और इस प्रकार ईंधन आएगा, ईंधन आएगा, पिस्टन ऊपर जाएगा, उन ईंधन को दबाएगा, दबाने के बाद में जो दाब बढ़ेगा, स्पार्क प्लग ऑन हो जाएगा, स्पार्किंग होगी, ईंधन जलेगा, जलने से गैसें उत्पन्न होंगी और गैसें पिस्टन को नीचे धकेलेगी और जैसे ही नीचे धकेलेगी तो पिस्टन गति करेगा, पिस्टन गति करेगा तो जो क्रैंकशाफ्ट है वो क्रैंकशाफ्ट गति करेगी। इस प्रकार ये इंजन है वो यांत्रिक ऊर्जा पैदा करने लगेगा दोस्तों। वापस जैसे ही पिस्टन नीचे आया, नीचे आकर वापस ऊपर जाएगा तो जो जली हुई गैसें हैं उसको धुएं के रूप में बाहर निकाल देगा दोस्तों। इस प्रकार जो ये पिस्टन की है वो गति काम करती है दोस्तों। मुझे पूरी आशा है कि आपको ये जो स्ट्रक्चर है समझ में जरूर आया होगा। अब हम इसके बारे में जो स्ट्रक्चर है, जो थ्योरेटिकल बातें हैं वो पढ़ने वाले हैं दोस्तों। आप अभी इस स्क्रीन पे देख सकते हैं कि जो क्रैंक शाफ्ट है वो सबसे नीचे लगी हुई है और इसमें जो चार पिस्टन लगे हुए हैं और प्रत्येक पिस्टन है वो एक के बाद एक गति कर रहा है और हर प्रत्येक पिस्टन के ऊपर है वो ईंधन आने के लिए और जली हुई गैसें वापस बाहर निकालने के लिए दो दो वाल्व लगे हुए हैं दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं। और ये वाल्व है ऑन ऑफ होते रहते हैं, क्यों एक बार इसको ईंधन लेना है और एक बार वापस जली हुई गैसें निकालना है। तो इस प्रकार जो ये वॉल्व है ऑन ऑफ होने का काम वो कैम शाफ्ट कर रही है, जो सबसे ऊपर दिखाई दे रही है। मैं इसमें आपको एरो के निशान से नहीं बता पाऊंगा, फिर भी देखते हूँ। तो जो ये आपको सामने दिखाई दे रही है कैम शाफ्ट है वो क्या कर रही है, इस जो ये वाल्व है इनको ऑन ऑफ कर रही है और ये क्रैंक शाफ्ट अंतिम रूप से घूम रही है दोस्तों। और ये कौन सी है, ये कैम शाफ्ट है, क्रैंक शाफ्ट है दोस्तों सॉरी। और ये जो पिस्टन है वो यहाँ गति कर रहे हैं और ये वाल्व है, एक एक वॉल है वो ईंधन को लेने के लिए और दूसरा वाल है वो जली हुई गैसें बाहर निकालने के लिए, मतलब धुआं बाहर निकालने के लिए लगा हुआ है। और यहाँ जो इस पिक्चर में नहीं है, यहाँ लगेगा जो मैंने फ्लाई व्हील बताया है, जो इस क्रैंक शाफ्ट को गति प्रदान लगातार रखेगा। जो ये बेल्ट लगी हुई है यहाँ, ये कैम शाफ्ट है और कैम शाफ्ट का काम क्या है कि जो ये वॉल लगे होते हैं इनको ऑन और ऑफ करने में मदद करना।
तो दोस्तों हमने स्ट्रक्चर सब पढ़ लिए, कार्य प्रणाली देख ली। अब हम इसके बारे में विस्तार से जो थ्योरेटिकल बातें हैं वो पढ़ने वाले हैं। वीडियो लंबा ज़रूर बनेगा, लेकिन मैं ये ज़रूर चाहता हूँ कि आपको पूरी बात समझ में आए। मुझे पता है अभी तक आपके पूरी बात समझ में नहीं आई होगी, क्योंकि अभी हमने स्ट्रक्चर देखे हैं। अब इसके बारे में पूरी जानकारी है वो दोबारा एक एक पार्ट की क्या क्या कार्य प्रणाली वो देखेंगे। तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा नहीं होगा, आप चिंता नहीं करें, अब ज़्यादा समय नहीं लगने वाला है इसमें। तो अब हम शुरू करते हैं जो लिखित बातें हैं इसकी, इसके बारे में प्रत्येक पार्ट की जो विस्तार से जानकारी है वो लेते हैं कि कौन सा पार्ट कहाँ लगा रहता है, कौन से पार्ट का की क्या प्रणाली है, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन बन रहे हैं वो कहाँ से बनेंगे, तो वो अब मैं आपको बताने वाला हूँ दोस्तों। ये तो थी समझने के लिए कि कौन सी चीज़ कहाँ लगी रहती है, क्योंकि अगर हम दोस्तों इसका जो स्ट्रक्चर नहीं देखे बगैर अगर सीधा हम इसका क्वेश्चन हल करते हैं तो क्वेश्चन हमारे समझ में नहीं आता। तो अब जो वन लाइनर क्वेश्चन है, एक तरह से वन लाइनर क्वेश्चन ही होंगे। हम प्रत्येक पार्ट के बारे में जानकारी लेंगे कि कौन सा पार्ट है वो किस चीज़ का बना रहता है और कौन से पार्ट का क्या काम होता है। समझ गए दोस्तों। तो इस प्रकार हम चलो शुरू करते हैं आगे का और जो विस्तृत विवरण है इन प्रत्येक पार्ट्स के बारे में। दोस्तों अगर हमारा ये वीडियो अभी आपको पसंद आया है तो इसको लाइक, शेयर और कमेंट करना ज़रूर न भूलें दोस्तों। तो दोस्तों ये वीडियो काफ़ी लंबा बन गया है, तो मैं आपसे पूरी आशा करूंगा कि जो ये वीडियो आपने पूरा देखा होगा और आपको पसंद भी आया होगा। तो दोस्तों जो आगे का जो विवरण है, जो एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से हम चर्चा करने वाले हैं, लिखित में जो बातें हैं वो सारी देखने वाले हैं, तो वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, क्योंकि वीडियो काफ़ी पहले से ही लंबा हो गया है। तो इसलिए दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो आगे का जो नेक्स्ट वीडियो है उसको देखना दोस्तों नहीं भूलें, क्योंकि आगे का जो वीडियो है वो इससे भी और ज़्यादा महत्वपूर्ण है और उस वीडियो में संपूर्ण बातें बताई जाएगी आपको कि एग्जाम्स में जो प्रश्न बनने वाले हैं, क्वेश्चन बनेंगे, कौन से टॉपिक से कौन से क्वेश्चन बनने वाले हैं तथा कौन से टॉपिक से कैसे क्वेश्चन बनेंगे, उस पर हम डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले इस वीडियो के बाद में हम प्रत्येक पार्ट के बारे में जो थ्योरिकल बातें हैं या कहें कि लिखित बातें हैं वो जानेंगे और उसके बाद में जो क्वेश्चंस बन रहे हैं वो एक जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है उनको हल करेंगे तथा जो लास्ट में जैसे ही हमारा हमारा ये जैसे ही हमारा ये जो रोड साइड मरम्मत वाला टॉपिक पूर्ण होता है, या कहें कि आपका जो हाईकोर्ट ड्राइवर एग्जाम्स का जो सिलेबस है वो पूर्ण हो जाएगा, उसकी मुझे पूरी संभावना है कि ये कम से कम आगे आने वाले बस पाँच से सात दिनों में मैं करवा दूंगा। तो उसके बाद में हम प्रत्येक दिन है वो आपके एग्ज़ाम्स पर आधारित जो मॉडल टेस्ट पेपर है वो लेकर आ रहे हैं, ताकि आपकी जो तैयारी है उसको पूर्णतया उसमें जो आशा की किरण है उसको भरा जा सके, जो पूरी उम्मीद है आपके आपकी उस पर मैं खरा उतर सकूं। उसके लिए अच्छी क्वालिटी के मॉडल पेपर है वो आपको देखकर आप भी हैरान रहेंगे कि वास्तव में ही बहुत अच्छे मॉडल पेपर है। वो मॉडल पेपर है मैं साथ साथ तैयार कर रहा हूँ दोस्तों, उसकी कोई चिंता नहीं है। लेकिन मुझे लगता है कि उससे पहले हमें जो रोड साइड मरम्मत का जो टॉपिक है उसको पूर्णतया पढ़ लेना चाहिए, समझ लेना चाहिए तथा याद कर लेना चाहिए तथा इससे सब बनने वाले जो समस्त प्रकार के प्रश्न है उनको भी देख लेना चाहिए दोस्तों। तो चलो दोस्तों, फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो को देखना ज़रूर याद रखें दोस्तों। ये जल्दी नेक्स्ट वीडियो है जो इस टॉपिक के बाद में आने वाला है, इसी का जो आगे का भाग है वो आगे आ रहा है। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब जरूर करें तथा जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर दें ताकि जो आगे अपलोड होने वाला जो वीडियो है उसकी जानकारी है आपको मोबाइल पर तुरंत मिल सके और आप उसका लाभ है वो ज़्यादा से ज़्यादा ले सकें दोस्तों। तो दोस्तों अभी के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।